हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार। आज ये भाई फटाफट से। सो गाइज, हम कर रहे हैं english literature का सीरीज़ और आज इसी सीरीज़ में एक न्यू वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं और english literature में एमसीक्यू सीरीज़ को हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो एमसीक्यू सीरीज़ में आज के एमसीक्यूज भी बहुत स्पेशल हैं जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में आए हुए हैं, उन्हीं को हम डिस्कस कर रहे हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, ये जो लिटरेचर सीरीज़ है ये हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इक्वल इंपॉर्टेंस रखती है, चाहे आप कोई भी स्टेट का एग्जाम दो जहाँ पर english literature आता है, ये इंपॉर्टेंट सीरीज रहेगी आप लोगों के लिए। तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है, who is one of the markers of modern Gujarati literature? कि मॉडर्न जो गुजराती लिटरेचर है उसमें जो इम्पोर्टेंट पर्सन है किसको माने जाते हैं? जे वी देसानी, के एम मुंशी, दलीप कुमार रॉय या लैम्बर्ट मस्करेंडस हास। तो इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट माना जाता है वो किसको माना जाता है भाई? गुजराती लिटरेचर की बात चल रही है, तो जो गुजराती लिटरेचर है उसमें जो इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी माना जाता है के एम मुंशी को माना जाता है, ठीक है। किसको माना जाता है? के एम मुंशी को माना जाता है। english literature वाले बच्चों से मैंने बता रखा है पाँच से छः के बीच में कभी भी लाइव आ जाती हूँ, तो तुम आ जाया करो। हाँ, स्ट्रीम कभी नहीं लगाती मैं, तो पाँच दस सवा पाँच साढ़े पाँच तक आ जाती हूँ। ख्वाजा अहमद अब्बास नोवेल इंकलाब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ख्वाजा अहमद अब्बास का नोवेल है इनकलाब, तो ये भी क्वेश्चन डायरेक्टली DSSSB में पूछा गया था, इंकलाब रिटर्न बाय, तो इंकलाब रिटर्न बाय ख्वाजा अहमद अब्बास, ठीक है। Which deals with the Indian struggle for the independence appear. तो आपको पता है इसके अंदर जो इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल है उसको डिस्क्रिप्शन किया गया है, उसको डिस्क्राइब किया गया है। तो टाइम पीरियड पूछा है, इसका टाइम पीरियड क्या है? तो इसका टाइम पीरियड है 1915। इसका जो टाइम पीरियड था वो 1915 था, ठीक है, 1915। नेक्स्ट है, who is the narrator hero in Arun Joshi's novel the foreigner. Arun Joshi का नोवेल है, नाम है द फॉरेनर, ठीक है। तो अरुण जोशी का नोवेल है जिसका नाम है फॉरेनर। मुझे लग रहा है हमारे घर में बिजली ठीक कर रहे हैं आज और मैंने गलत टाइम पे चला लिया, एक बार बंद कर रहे हैं एक बार खोल रहे हैं, ऐसा तो ख़राब हो जाएगा यार। एक सेकेंड, क्या लाइट के साथ ज़्यादा वो करना है क्या, खोलना बंद करना है तो बंद करूँ क्या ये क्लास, क्योंकि ऐप पे नहीं है YouTube पे है, कर सकती हूँ बंद, बाद में ले लूँगी। है भैया, लाइट ज़्यादा खोलनी बंद करनी है क्या?
रखो कंटिन्यू। वो ना बिजली के किसी मोटर वाले स्विच में प्रॉब्लम हो रही है तो वो ठीक कर रहा है इलेक्ट्रिशियन, तो कभी बंद कर रहा है कभी खोल रहा है, मुझे डर लग रहा है कहीं मेरा ये कंप्यूटर बंद हो रहा है, खुल रहा है, बंद हो रहा है, खुल रहा है। हम्म, तो who is the narrator hero of Arun Joshi's novels the Foreigner. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है फॉरेनर, जिसमें जो हीरो है मतलब मेजर कैरेक्टर है वो है सिंधी ओबराय। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है english literature में। इंडियन राइटिंग की जब हम बात करें, मुल्क राज आनंद है, राजा राव है, आर के नारायण है, अरुण जोशी है, इनको तो बहुत ज़बरदस्त अच्छे तरीके से आपको करना ही करना है, ठीक है, सिंधी ओबराय। नेक्स्ट है who is known as the Indian Kipling, ठीक है, who is known as Indian Kipling, मतलब जैसे किपलिंग पर्सन थे ना, आपको पता है ब्रिटेन में, उसी तरीके से इंडियन किपलिंग किसको कहा गया है? तो एम वी शर्मा को कहा गया है, कृष्ण स्वामी को, धन गोपाल मुखर्जी को कहा गया है। तो गोपाल मुखर्जी को किपलिंग से कंपेयर किया गया है, तो who is known as Indian Kipling, सीधा याद रखना, who is known as Indian Kipling, तो धन गोपाल मुखर्जी, तो आंसर रहेगा धन गोपाल मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर के नारायण का जो पहला नोवेल है आपको पता है स्वामी एंड फ्रेंड्स, ठीक है, तो स्वामी एंड फ्रेंड्स पब्लिश हुआ था किस टाइम में, मतलब टाइम पीरियड पूछा गया है, स्वामी एंड फ्रेंड्स का जो टाइम था वो कौन किस टाइम में पब्लिश हुआ था, स्वामी एंड फ्रेंड्स। तो स्वामी एंड फ्रेंड्स पब्लिश हुआ था बच्चे 1935। कब पब्लिश हुआ था भाई? 1935 में पब्लिश हुआ था स्वामी एंड फ्रेंड्स, ठीक है, स्वामी एंड फ्रेंड्स 1935। नेक्स्ट है, नेक्स्ट एक वर्क है भवानी भट्टाचार्य का, हाँ नेक्स्ट एक वर्क है भवानी भट्टाचार्य का, जिसकी जो थीम थी क्या थी, India at the time of the Chinese invasions of 1962। कहने का मतलब जिसके अंदर जो चाइना और इंडिया का अटैक है वो दिखा रखा है। तो आपको ये दिखाना है कि जो चाइना और इंडिया का अटैक है वो भवानी भट्टाचार्य के किस स्पेसिफिक वर्क के अंदर दिखाया गया है। तो आप नाम से ही कई बार आपको चीज़ें ना समझ में आए ना, तो नाम से भी चीज़ें समझ आ जाती हैं। तो गॉडस नेम इज गोल्ड, ऐसे में कहाँ आपको, अ, चीन लद्दाख की कोई लड़ाई वाला सीन दिख रहा है। अब दूसरा टाइटल देखो, शेडो फ्रॉम लद्दाख, तो लद्दाख चीन के आसपास है। तो कहीं ना कहीं हम, अ, मतलब मेरे साथ ऐसा हुआ था जब, अब तो खैर पढ़ ली पढ़ा दी चीज़ें तो क्लियर होगी, लेकिन जब मैं एक स्टूडेंट थी और जब मुझे क्लियर नहीं था लिटरेचर, जैसे आप अब तो इतने सोर्सेज हो गए, YouTube हो गया, पता नहीं क्या क्या हो गया, लेकिन जब हम तैयारी करते तो कुछ नहीं होता था सेल्फ स्टडी और किताबों के अलावा, ठीक है। तो कभी जब मैं कंफ्यूज होती थी मैं हमेशा कॉरिलेशन करके देखती थी कि अब ये क्वेश्चन मुझे नहीं भी आता होता तो मेरा हंड्रेड परसेंट ठीक ही मिलता, क्योंकि ऐसी थीम मैच कर लेती थी मैं, हाँ लद्दाख तो ऐसे चाइना वाला टाइप में लग रहा है तो इसका ये आंसर होगा, तो कई बार ऐसे भी चल जाता था।
पहले ज़माने में। अब तो कॉन्सेप्ट बच्चों के इतने सोर्सेज आ गए हैं। नेक्स्ट है who is the central character in Anita Desai's novel Cry the Peacock तो अनीता देसाई का नोवेल है क्राई द पिकॉक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक फीमेल माया की स्टोरी के ऊपर है, ठीक है? तो माया ही है इसका मतलब माया ही है इसकी प्रोटेगनिस्ट इसकी जो मेजर कैरेक्टर है, जो सेंट्रल कैरेक्टर है सेंट्रल कैरेक्टर कैरेक्टर्स भी बहुत सारे टाइप के होते हैं तो जो सेंट्रल कैरेक्टर वही होता है जिसके इर्द गिर्द पूरी स्टोरी मूव करती है तो वो सेंट्रल कैरेक्टर होता है। नेक्स्ट है who is the protagonist in Mulk Raj Anand Untouchable? We have already discussed this specific work in last and last videos, I think. तो बाखा है इसका जो सेंटर कैरेक्टर है वो कौन है? बाखा। नेक्स्ट है आपको पता है मुल्क राज आनंद की ट्रायोलॉजी है तो यहाँ से ये एक क्वेश्चन और भी याद रखना। इसकी ट्रायोलॉजी थी मतलब तीन वर्क्स थे इकट्ठे जिनमें एक ही थीम को लेके एक ही कैरेक्टर को लेके के लेके पॉइंट्स बनाए गए थे लिखे गए थे। तो आपको यहाँ से एक क्वेश्चन ध्यान रखना है कि मुल्क राज आनंद की जो ट्रायोलॉजी थी, पहली बात तो ये क्वेश्चन ऐसे पता नहीं आरोही स्कूल में आया था या किसमें क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन ऐसे आया था the work which not included in Mulk Raj Anand trilogy. आपको वर्क बताना था जो मुल्क राज आनंद की ट्रायोलॉजी के अंदर इंक्लूड नहीं था। तो ऐसे करके आपको ये याद रखना है, एक तो विलेज, सेकंड था across the black water and third था द स्वॉर्ड एंड सिकल। तो कैसे याद कर लेंगे, एक गांव में मतलब हमें क्रॉस करनी थी एक वाटर वाली नदी और हम अपने हाथ में तलवार लेके चले जा रहे थे ताकि कोई खतरा होगा तो बीच में हम समझ लेंगे उस चीज़ को। तो याद रखना ये मुल्क राज आनंद की trilogy, across the black water, village and the sword and sickle. तो ठीक है, ये इसकी थर्ड नंबर की ट्रायोलॉजी है। मतलब ट्रायोलॉजी क्या होती है, थ्री बुक्स मिलके एक ही थीम को, एक ही कैरेक्टर को डिफाइन करके आगे से आगे लिखते हैं। अरे जैसे पुराने ज़माने में सिक्वल्स बनती थी, धूम वन, धूम मचा ले, धूम टू, फिर धूम थ्री, ऐसे वाली जो सिक्वल्स बनती थी, मतलब इन द सिक्वल वाले टाइप में ही आप कह सकते हो। ठीक है, हाँ REET लेवल टू के लिए भी बात करेंगे बिल्कुल। नेक्स्ट है who wrote the prophetic treatise. हाँ तो क्वेश्चन क्या था भाई, इसका कैरेक्टर कौन था? तो लल्लू सिंह, लालू, नॉट लल्लू, ठीक है, लालू सिंह इसका जो है कैरेक्टर था, लालू सिंह। तो ये जो इसकी ट्रायोलॉजी का मेजर हीरो, मेजर कैरेक्टर था वो कौन था? लालू। ये ऐसे ही छोटे छोटे नाम रखता था अच्छे अच्छे से। हाँ नेक्स्ट है who wrote the prophetic treatise the future poetry. Who wrote the prophetic treatise the future poetry. तो ये किसने लिखी थी भाई द फ्यूचर पोइट्री? सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाता है the prophetic, the future poetry. ठीक है, दो एक इस आज की जो पीडीएफ है इसको थोड़ा ध्यान से देखोगे ना, आपको क्वेश्चंस के अंदर भी क्वेश्चन सीखने को मिल रहे हैं। ये पीडीएफ Achievers Academy का जो ऑफिशियल Telegram है वहां पर हम क्वेश्चंस भी भेजते हैं और पीडीएफ भी। ठीक है, तो ये जो पीडीएफ है इसी क्लास के जस्ट बाद अभी भेज देती हूँ, ठीक है, फिर मैं भूल जाती हूँ।
Achievers Academy का Telegram है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डाल भी दूंगी। और मैंने इसको कर दिया शेयर, क्योंकि है ना फिर ये रोज़ रह ही जाती है, फिर बच्चे कहते हैं मैम आप शेयर नहीं करते हो। हम्म, एक ही ऑफिशियल है अपना channel, Achievers Academy Nisha Sharma के नाम से है, पूरा Achievers Academy Nisha Sharma, जिसमें 4900 के आसपास बच्चे हैं, ठीक है। तो उसके अंदर मैंने पीडीएफ सेंड कर दी है। तो इस पीडीएफ में भी आप एक बात ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन में भी क्वेश्चन मिल रहा है कि दो वर्क मिल रहे हैं, the prophetic treatise and the future poetry. जैसे उस ऊपर वाले में क्या मिला था, थ्री ट्रायोलॉजीज। तो देखो ध्यान से, क्वेश्चंस भी आपको दो दो क्वेश्चंस याद करवा रहे हैं। तो श्री अरविंदो के थे ये दोनों वर्क, श्री अरविंदो, अरविंदो घोष जिसको आप बोलते हो। नेक्स्ट है, who wrote the plays the well of the people and the two women. Who wrote the plays, तो यहाँ पर भी देखो एक ही लाइन में हमें दो दो प्लेज याद हो रहे हैं। द फर्स्ट है the well of the people, ठीक है, एंड सेकंड है टू वुमेन। तो ये दो प्ले हैं, आपने बताने हैं ये किससे रिलेटेड हैं या किसने इनको लिखा है और ये किसने लिखा है। और आज मेरी नई बुक आ गई है भाई एमसीक्यूज वाली, जिसके अंदर <laughs> टिक नहीं मिलेगा तुम्हें, कल से वो डिलीवर होने वाली है, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता जब मैं पढ़ाती हूँ ऑप्शन टिक होते हैं ना, तो थोड़ा सा बच्चों को कर, पढ़ने में कहते हैं मैम मज़ा नहीं आता। बट मैं हमेशा एक ही बात कहती हूँ, मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको कंटेंट डिलीवर करना होता है। मैं कभी इन चीज़ों पे नहीं जाती ये टिक है ये नहीं है, क्योंकि आपको पता है मेरी पढ़ी हुई पुस्तकें ऐसी दुनिया में हो ही नहीं सकती कि टिक ना हो, ठीक है। तो this is the major reason. तो मैं उन्हीं को स्कैन्स कर लेती थी, फिर मुझे लगा एक नई मंगवा लेती हूँ जिसमें क्लियर हो। हम्म, तो कल से बिना टिक वाले क्वेश्चन मिलेंगे तुम्हें। Who wrote the plays the well of the people and the two women, तो ये है भारती साराभाई से रिलेटेड, ठीक है। ये वैसे हमने इंडियन राइटिंग में मैंने नहीं पढ़ाई अब तक seriously speaking, but still I am going to add this, क्योंकि क्वेश्चन है आया हुआ है। बट वैसे तो ये नेट के क्वेश्चन है जो मैं स्कैन करती हूँ जानबूझ के, क्योंकि जो स्क्रीनिंग का एग्जाम है उसमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन नेट के पेपर टू से ही पिक किए जाते हैं ज़्यादातर, इसलिए, ठीक है। हाँ, तो ये आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है के एम मुंशी। के एम मुंशी का जो भगवान परशुराम है, के एम मुंशी का वर्क है भगवान परशुराम। तो यहाँ से आपको क्वेश्चन क्या याद हो गया, Bhagwan Parshuram is a work by K M Munshi. K M Munshi Gujarati writer थे, ठीक है। के एम मुंशी एक बहुत एस्टेब्लिश गुजराती राइटर थे। और क्या था ये, कलेक्शन ऑफ पोएम था। यार परशुराम तो नाम से दिख रहा है कि किसी परशुराम की लाइफ के ऊपर एक बड़ी सी स्टोरी लिखी है, ठीक है। तो Dharmas collection of short stories, epic novel, तो ये क्या था भाई, एक एपिक नोवेल था। हाँ, नेक्स्ट है in which one of the following novels Gangu is the chief character ये गंजू टाइप हो रहा, Gangu two leaves and the bud ठीक है? तो two leaves and bud Gangu था ये, गंजू लिखा हुआ है इसमें by mistake it's a Gangu, ठीक है? तो T two leaves and bud two leaves and bud तो इसके अंदर जो कैरेक्टर था, गंगू था, इसका जो है मेजर कैरेक्टर और आपको पता है अनटचेबल का बाखा था, कुली का मुन्नू था। हम्म। Next I think same question repeat हो चुका है भाई। द ट्रायोलॉजी रिटर्न बाय वही क्वेश्चन है ट्रायोलॉजी किसने लिखी थी? तो मुल्क राज आनंद ने लिखी थी। ट्रायोलॉजी किसने लिखी थी? मुल्क राज आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है poems like the gardener poems मतलब कुछ पोएम्स के नाम दिए हुए हैं कौन कौन सी? द गार्डनर उर्वशी, बाकी तो नहीं याद होता हमें, उर्वशी से पता चली गया होगा तो मेरा रविंद्रनाथ टैगोर। क्योंकि कई बार क्या होता है, तीन चार नेम दिए होते हैं तो हमें उन तीन चार नेम्स में से एक नाम तो पक्का याद होता ही है। तो I think you all know Urvashi and Gora's and song of ring तो फ़ेमस तो सबको याद होते हैं। द चाइल्ड लवर्स गिफ्ट भी थोड़ा फ़ेमस है, ठीक है? तो ये किसके द्वारा लिखे गए हैं भाई? ये तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई हैं। तो मान लो ऐसे आपको बहुत सारे नाम गिवन होना, आपको बहुत सारे नाम सपोज़ नहीं मिलेंगे ना तो कई बार जब ऐसे बहुत सारे नाम देते हैं तो उन बहुत सारे में से बेटा आपको एक नाम तो ज़रूर आता पाएगा। और जब आपको एक नाम आता मिलता है तो सीधी सीधी सी बात है, आप आंसर को करने में सक्षम हो जाते हो, ठीक है? तो रविंद्रनाथ टैगोर बताने की ज़रूरत नहीं है, फ़र्स्ट नोबेल विनर हैं रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको अपनी पुस्तक गीतांजलि, जिसका इंग्लिश टाइटल था सॉन्ग ऑफ़ रिंग, ठीक है, जिसके लिए मिला था लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार। हाँ अब आपको समझ आ गया ना नोबेल पुरस्कार? आ, मतलब आ, आपको ध्यान हो, आपको आ, हमने बचपन से सुना है रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था। तो कैसे मिला था? क्योंकि इंग्लिश राइटिंग लिखते थे, मतलब english literature में, और लिटरेरी पर्सन्स को नोबेल्स मिलते हैं, आपको पता है, तो लिटरेचर का नोबेल इनको मिला था। हाँ, तो टैगोर का सरसेंट्स मून भी एक बुक था, ध्यान रखेंगे। सरसेंट्स मून जो रविंद्रनाथ टैगोर की सरसेंट्स मून भी इसी टाइम में ही आई थी, मतलब जिस टाइम में ये आई थी गीतांजलि। नेक्स्ट है फ्यूगिटिव। फ्यूगिटिव पोएम्स का जो एक बुकलेट था, एक वर्क था द फ्यूगिटिव, ये भी रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था। ये भी किसके द्वारा लिखा गया था भाई? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, मैं कोई थकी हुई नहीं हूँ, सुबह से पांचवी क्लास ले रही हूँ मैं। देखो, सबसे पहले मैंने ग्यारह से एक ऐप पे हिस्ट्री क्लास ली, ठीक है, फिर मैंने एक से दो एक बैच में अपडेट किया, फिर मैंने बीच में अपने डी प्लस बी के साइकोलॉजी वाले बैच में जो ये आइडलिज्म, रियलिज्म, प्रैग्मेटिज्म ये वाला टॉपिक होता है, ये ऐड किया, ठीक है, और अब मैं ये क्लास ले रही हूँ। इसके बाद डी प्लस बी सात मार्च को उसमें एक दो टॉपिक और ऐड करने हैं।
तो मैं थकी तो खैर मैं फिर भी नहीं होती, है ना? और फिर शाम को तुम्हारी एक क्लास और भी लेनी है अभी। महात्मा गांधी और अभी एक एक और सीरीज़ शुरू करूँगी मॉर्निंग में YouTube पर ही। राजस्थान वाले बच्चों के लिए स्पेशल, Haryana वाले बच्चों के लिए आज तक मैंने बहुत कुछ किया है। मैं चाहती हूँ हम Haryana से बाहर भी थोड़ा सा फैलें, तो थोड़ा सा Haryana से बाहर वाले बच्चों के लिए भी करेंगे, जस्ट राजस्थान हुआ फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड, तो इनके लिए एक सीरीज़ चलाएंगे, बट वो सीरीज़ सबके लिए इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। हम्म कविता सेकंड ग्रेड में जो लिटरेचर का पेड कोर्स है बेटा, उसमें इतना सिंपल सिलेबस है, इतना सिंपल सिलेबस है, और वो मैंने ना ऐप पे अलग कर भी दिया था जैसे ही मैंने उसके लिए वीडियो बनाई थी, ठीक है। उसके अंदर बेटा मेनली ग्रामर ही दी हुई है और तीन चार इंडियन राइटिंग दी हुई है, कुछ बहुत ही सिंपल सा सिलेबस है और उसका एट्टी परसेंट तो सिलेबस ऑलरेडी हमारे बैचेज में कंप्लीट है, बट मैंने ना ऐसे अलग से नहीं निकाला है सेकेंड ग्रेड करके, बट एक वीक के बाद मैं उसको अलग से मॉडिफाई कर दूंगी according to second grade English जो जो टॉपिक होंगे, ठीक है। तो सेकंड ग्रेड इंग्लिश में ज़्यादातर ग्रामर ही है और ग्रामर मैंने भी पहले करवाई थी और फिर आपको पता है मैं आ, बहुत सारे सब्जेक्ट्स ऑलरेडी पढ़ाती हूँ, तो मैंने ग्रामर के लिए रिचा मैम को भी अपॉइंट कर लिया है, हेल्प के लिए नहीं अपडेशन के लिए, क्योंकि मेरी ज़िंदगी की एक फ़िलोसफी है। जब मैंने चीज़ें शुरू की थी सिंपल लेवल से, मैं अकेली मेहनत करती रहती थी, पढ़ाती रहती थी, पढ़ाती रहती थी, फिर भी आपको पता Haryana में पूरे स्टेट का रिजल्ट मेरा ही था पिछले साल भी, हमारा ही था, मतलब Achievers Academy का, जब टीम बहुत कम थी तीन चार लोगों की, बट इस बार तो हमने टीम को भी मैंने इतना एक्सपेंड कर दिया है, near about ten eleven ten teachers तो एटलीस्ट अपॉइंट कर ही लिए हैं, ठीक है। तो मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा कंटेंट देने का है। तो सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड में तो इंग्लिश इतनी लिमिटेड है, आप यकीन मानिए जो बच्चे ऐप पे देख रहे, जो बच्चे देख रहे हैं जिन्होंने कोर्स ले रखा है english literature का, आप बता सकते हो कि मैंने किस लेवल से लिटरेचर पढ़ा रखा है। ये तो मैं क्वेश्चन यूं ही बता रही हूँ, क्वेश्चन आंसर तुम्हें सिर्फ एक रिवाइज करवा रही हूँ, प्रैक्टिस करवा रही हूँ, लेकिन जो मैंने बैच में english literature पढ़ा है ना, मेरा जी जानता है कैसे पढ़ा है, पूरा जी जान झोंक के पढ़ा रखा है, एक एक राइटिंग, एक एक राइटर का एक एक वर्क, एक एक वर्क के अंदर की थीम, उसका कंटेंट, उसका ये सब कुछ आपको पता, बहुत तैयार करके चीज़ें पढ़ाई थी। कम से कम छः महीने लगे थे मुझे english literature का कोर्स बनाने में, ठीक है। तो वो बहुत ही मेहनत से बना हुआ है, बेशक वो मैंने पीपीटी या कॉपी के थ्रू बनाया है, बट वो बहुत दिल से कोर्स बना हुआ है और उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आते हैं किसी भी एग्जाम में। तो फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड वाले तो बिल्कुल भी टेंशन मत लो, आपका सिलेबस तो मुझे ये लगता है कि मेरा जो हंड्रेड परसेंट इंग्लिश का सिलेबस है उसमें से मात्र ट्वेंटी परसेंट दे रखा है फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड में तो, ठीक है। तो उसका तो कोई टेंशन ही नहीं है, उसका बैच मैं अलग कर दूंगी, बिल्कुल थोड़ा सा होगा, और कोशिश रहेगी फर्स्ट ग्रेड में लिमिटेड से टॉपिक है उनको मैं YouTube पर भी करवा दूँ, ठीक है। हम्म।
अब देखिए महात्मा गांधी इन्फ्लुएंस्ड बाय, तो जो महात्मा गांधी हैं इन्फ्लुएंस्ड है टैगोर, हम्म, जो महात्मा गांधी हैं इन्फ्लुएंस्ड थे किससे भाई, तो आपको पता है टैगोर के गीतांजलि थे, अरविंदो के लाइफ ऑफ डिवाइन से, रस्किन के unto his last, unto his last Ruskin Bond का वर्क है अनटू हिज लास्ट, ठीक है। तो unto his, unto this last, तो unto this last, unto this last ये रस्किन बॉन्ड का वर्क है जिससे महात्मा गांधी जी बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड थे, ठीक है। तो महात्मा गांधी का इंस्पिरेशन था इस वाले से। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, हाँ, who wrote the three plays, कुछ प्लेस के नाम गिवन हैं और आपने बताना है ये प्लेस किस किस ने लिखे हैं। तो प्ले है नलिनी, तो आई डोंट थिंक सो कि नलिनी मैरिज, मैंने आपको एक बात ये बोली है, निज़िम स्किल को है ना, क्या बेकन ने जैसे कहा था ना, कुछ बुक तो याद करने के लिए और कुछ बुक निगल जाने के लिए होती है, तो कुछ राइटर तो शक्ल देखने के लिए होते हैं और कुछ राइटर निगल जाने के लिए होते हैं। तो रस्किन बॉन्ड निगलने वालों में से है, सॉरी निज़िम स्किल निगलने वालों में से है, ध्यान रखना, कंफर्म क्वेश्चन आता है हर एग्जाम में, निगल लेना मतलब निज़िम स्किल से रिलेटेड हर एक इवेंट। तो Nalini marriage is also written by Nazim Hikmet, ठीक है। तो ये पोएम थी एंड स्लीप वॉकर, तो ध्यान रखेगा आ, ये नलिनी मैरिज तो एक प्ले के फॉर्म में था और द स्लीप वॉकर एक पोएम की फॉर्मेट में थी, और ये किसके द्वारा लिखे गए थे भाई, निज़िम स्किल के द्वारा लिखे गए थे। And the next question is, in which of the novel Humayun Kabir was vividly picturized the life of the children of the Padmas of Bengal, ठीक है। तो आ, ये पूछा गया है कि ये जो पद्मास ऑफ बंगाल की जो लाइफ है हुमायूं कबीर को मतलब पिक्चराइज्ड किया गया है। I will check the work, ठीक है। तो इसमें ये पूछा गया है ये किसके द्वारा पिक्चराइज किया गया है, ठीक है। ओके, हाँ वो रिवर का चेक करना था मुझे, ध्यान से देखिएगा। हुमायूं कबीर बिल्कुल ही नॉन फेमस इंडियन राइटिंग में से एक पर्सन है, ठीक है, बिल्कुल ही नॉन फेमस के अंदर से आ जाता है।
बिल्कुल ही नॉन फेमस में आ जाता है कौन भाई? हुमायूं कबीर, ठीक है। हुमायूं कबीर बिल्कुल नॉन फेमस के अंदर आ जाता है। इसने किसी वर्क के अंदर कोई बंगाली जो चिल्ड्रन है उसको प्रेजेंट किया था, तो उस वर्क का नाम पूछा है, तो आपको ध्यान रखना है मैन एंड रिवर। इसके अंदर इसने क्या किया था, मैन और जो नेचर है उसके रिलेशनशिप को दिखाया गया था, ठीक है। मैन और नेचर की रिलेशनशिप को दिखाया गया था किसके अंदर, हुमायूं कबीर के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखो, Which of the following work by the Khushwant Singh deal with the theme of partition? तो I don't think so कि इस क्वेश्चन को मुझे बताने की जरूरत है, फटाफट से आंसर कर दो। खुशवंत सिंह का पार्टीशन की थीम के ऊपर देखने की जरूरत नहीं है। खुशवंत सिंह का पार्टीशन की थीम के ऊपर ट्रेन टू पाकिस्तान लिखा हुआ था, आपको पता है। ये बलराम यादव, तुम वही महान स्टूडेंट हो क्या जो बलराम यादव, तुम कौन से महान स्टूडेंट हो? एक महान स्टूडेंट था बलराम नाम का, एक बार पिछले एग्जाम में मेरे से मतलब हमारा कोर्स लिया था, खूब पढ़ा, फिर कहता है नहीं मैं तो किसी और का पढ़ूंगा, वहाँ सस्ता होगा, अच्छा मिलता है। मैंने कहा पढ़ ले, और फिर <laughs> लोट लाट के सारे दो तीन कोर्सों को देख के वापस आ गया, कहता हमें आपका ही पढ़ना है, you are the same Balram जो कह रहा था ये नहीं करवाया ये नहीं करवाया, फिर आके कहता मैडम मैंने तो सारे खरीद खरीद के देख लिया, आपसे ज़्यादा कंटेंट नहीं है कहीं भी। You are the same that Balram या कोई और हो? हम्म, ठीक है। तो ये बात तो सारे बच्चे गारंटीड बोल रहे हैं, जो भी जहाँ से भी कोर्स ले रहे हैं, अब तो डिफरेंट डिफरेंट बच्चे आ रहे हैं और सब ये कहते हैं मैम इतना मैक्सिमम कंटेंट दे रहे हो, ऑफलाइन में भी नहीं मिला कभी। हाँ, तो नेक्स्ट है which of the following work by, तो ये पता ही आपको भाई ट्रेन टू पाकिस्तान, ठीक है, train to Pakistan. And the next question is who wrote the novel the house at the Adampur and the season of Jupiter. तो house of Adampur and season of Jupiter, तो ये आनंद लाल के लिखे हुए नॉवेल्स हैं। आप कहोगे मैडम ये अजीब अजीब क्यों पढ़ा रही हो, तो हमने आज तक कभी सुना ही नहीं है। तो एक आधा नॉन फेमस क्वेश्चन मैं इसीलिए, एक आधा नॉन फेमस क्वेश्चन मैं इसीलिए एड ऑन करती हूँ कि एक आधा नॉन फेमस क्वेश्चन इसीलिए एड ऑन करती हूँ कि आप उसको कर लो जो एग्जाम में आया होता है। ये डी प्लस बी में आया था क्वेश्चन, ठीक है। तो ये नंदन आनंद लाल से रिलेटेड है, ये नॉन फेमस इंडियन राइटिंग के अंदर जो है ये पर्सन आते हैं। हम्म, Balchandra Rajan first novels the dark dancer, बस इतना सा पॉइंट याद रखना है। डार्क डांसर किसका है? बालचंद्र राजन का है, 1960 में आया था ये, ठीक है। तो ये 1960 में आया था, ठीक है। तो ठीक है, दूसरा है तो, तो ये 1960 में आया था।
Ruskin Bond the neighbour's wife, Ruskin Bond का वर्क था, the name of that work is neighbour's wife, पड़ोसी की पत्नी, है ना, बड़ा क्रेज है पड़ोसी की पत्नी होगा। The Ruskin Bond's neighbour wife, तो रस्किन बॉन्ड का जो नेबर वाइफ था, ठीक है, तो ये भाई कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी का, ठीक है, ये कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी का, क्लियर। तो ये शॉर्ट स्टोरीज का क्या है भाई, कलेक्शन है, तो आंसर रहेगा C. And 31 question we have completed 30 questions of the day. Per day हम 30 क्वेश्चंस को पढ़ते हैं लिटरेचर के, जो इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चंस होते हैं। And hope so you like this series, and if you like then don't forget to, छोड़ मैं ये डायलॉग नहीं बोलती, मैं बोर हो गई हूँ। किसी को वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना और चैनल थोड़ा फेमस कर देना। नहीं तो कोई बात नहीं, जैसे हम पहले 5 बच्चों को पढ़ाते थे अब भी अपने 5 बच्चों को पढ़ाते रहेंगे जो एक्टिव रहते हैं, है ना। हम तो ऐसे ही हैं, चाहे 5 लाइव देखे चाहे 2 लाइव देखे, मेरी सेहत पे फ़र्क नहीं पड़ना, बस मुझे पढ़ाने से मतलब रहता है। ये कहाँ से आ गई, ठीक है, तो भाई मुझे पढ़ाने से क्या रहता है, मतलब रहता है। Okay, bye bye, take care, धन्यवाद बलराम जी। <laughs> कविता, सेकंड ग्रेड का कोर्स आपको एक वीक में ऐप पे ही दिख जाएगा, वर्क करने की जरूरत ही नहीं है। उसके अंदर जो सिलेबस है ऑलरेडी मैंने बहुत अच्छे से करवा रखा है, बहुत ही अच्छे से, उसमें बहुत लिमिटेड सिलेबस है, मैंने वीडियो भी बना रखी है फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के ऊपर। ठीक है भाई, बाय बाय, टेक केयर।